हम में से हर किसी की ख्वाहिश होती है कि हमारे बाल लंबे हों और मजबूत हों, लेकिन अगर आप दुनिया भर के ऑयल और टोनर अप्लाई कर करके थक चुके हैं, फिर भी आपके बालों में वो इफेक्ट नहीं मिल रहा जिसकी आप ख्वाहिशमंद हैं, तो बस एक दफा ये हेयर मास्क लगा कर देख लीजिए और इसके क्या इफेक्ट होंगे ना वो आप देखते ही रह जाएंगे। ये जो हेयर मास्क हम आज बनाने वाले हैं ये एक मैजिकल पाउडर से बनने वाला है। ये एक ऐसा पाउडर है जो ना सिर्फ आपके बालों को बाहर से खूबसूरती देता है, लेकिन अगर आप उसको खाएंगे तो आपको अंदर से भी बहुत स्ट्रांग बना देगा और आपके बालों के लिए तो बहुत ही बेनिफिशियल होने वाला है। इस पाउडर का नाम है moringa powder. Moringa powder आप अगर अपनी डाइट में नहीं लेते तो आज से ही लेना स्टार्ट कर दीजिए, और अगर आज तक आपने अपने बालों में नहीं लगाया तो आज से ही इसको अप्लाई करना स्टार्ट कर दीजिए। वैसे तो Moringa powder को आप सेपरेटली भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आज की इस वीडियो में मैं dr Madiha Bhayani आप सब लोगों के लिए लेकर आई हूँ Moringa powder का एक ऐसा हेयर मास्क जिसमें मैंने मोरिंगा के अलावा बाकी कुछ इंग्रेडिएंट्स भी ऐसे मिलाए हैं जिससे आपके बालों को डबल नहीं बल्कि ट्रिपल बेनिफिट मिलने वाला है। अगर तो आपको आपके अंदर से कोई प्रॉब्लम नहीं है, जैसे कि आपके डाइट, आपका स्ट्रेस, आपके कोई हार्मोनल इश्यूज नहीं है, कभी कोई जेनेटिक इफेक्ट नहीं हुए, फिर भी अगर आपके बाल झड़ते हैं ना, तो बस ये हेयर मास्क ही आपका इलाज होने वाला है। इस हेयर मास्क को आप लगाएंगे हफ्ते में सिर्फ एक दफा। मैं आगे चल के आपको बताऊंगी किस तरीके से इसको लगाना है ताकि उसको लगाने से आपका हेयर फॉल ना हो। काफी दफा ये भी देखा गया है कि हेयर मास्क लगाने से लोगों को काफी हेयर फॉल हो जाता है। इस हेयर मास्क को लगाने की एक ऐसी टेक्निक मैं आपको बताऊंगी ना जिससे आपका हेयर फॉल बिल्कुल भी नहीं होगा, उल्टा आपके न्यू बाल आने वाले हैं। तो आज की वीडियो में हम बनाएंगे ये हेयर मास्क ब्यूटीफुल सा, और फिर चल के देखते हैं कि किस तरीके से इसको लगाना है। तो without wasting any time let's dive into the remedy. Moringa hair mask को बनाने के लिए हमें चाहिए होंगे तीन पाउडर। सबसे पहला जो पाउडर हमें चाहिए वो है मोरिंगा का पाउडर। अगर आपके पास इस तरीके से पाउडर अवेलेबल नहीं है तो आप ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं, मैं लिंक नीचे दे दूंगी। अगर वो भी नहीं है तो आप ले सकते हैं मोरिंगा के पत्ते, लीव्स, जो कि आराम से आपको अपने पास मिल जाएंगे। इस मोरिंगा को लीव्स को लेकर आप पहले अच्छे से वॉश कर लेंगे और वॉश करने के बाद आप इसे ड्राई होने के लिए रख देंगे किसी भी पेपर टॉवल पे। जब ड्राई हो जाएंगे, अच्छे से सूख जाएंगे, तो आप इसे छोटे से चॉपर में मिलाकर इसका पाउडर बना के यूज कर सकते हैं। अगर आपके पास इस तरीके से पाउडर है तो आपको लेनी होगी इसमें से सिर्फ एक चम्मच, लेकिन पूरी भरकर, पूरा एक टेबल स्पून भरकर आपको मोरिंगा का पाउडर एक बोल में ले लेना है। ऐसा बोल है जिसमें भी हम और भी चीजें ऐड करने वाले हैं। सेकंड जो इसमें पाउडर जाने वाला है वो है हमारा नीम का पाउडर। अब जिनके पास नीम का पाउडर नहीं है और नीम के पत्ते हैं तो आप उन नीम के पत्तों को पहले वॉश कर लीजिए, ड्राई कर लीजिए। जब एक आध दिन में ड्राई हो जाए फिर आप इसको ग्राइंड कर लीजिए। अगर आप वो भी नहीं कर सकते तो जो फ्रेश नीम के पत्ते होते हैं ना उसको हल्का हल्का सा धोकर फिर आप काट लीजिए बिल्कुल छोटे छोटे पीसेस में और फिर आप इसमें इसको यूज कर सकते हैं। नीम का पाउडर कितना लेंगे? नीम का पाउडर भी मैंने यहाँ पे लिया है एक ही चम्मच, लेकिन थोड़ा सा कम मैंने मोरिंगा से लिया है, मोरिंगा थोड़ा सा इसमें ज्यादा है। ये दोनों पाउडर के साथ साथ अब जो हम तीसरा पाउडर डालने वाले हैं ना वो भी उतना ही बेनिफिशियल है आपके बालों के लिए और आपने बहुत सारी रेमेडीज में पहले भी सुना होगा। इस पाउडर का नाम है आंवला पाउडर।
आंवला पाउडर भी अगर आपके पास मौजूद नहीं है तो आप मंगा लीजिए। ये तीनों इतने अमेजिंग पाउडर है ना कि जिसको आप आराम से खा भी सकते हैं। आपको क्या करना है कि आंवला का पाउडर भी आपको एक चम्मच ही ले लेना है। अब इन तीनों पाउडर का आप अच्छे से मिक्स कीजिए और किसी भी जार में अच्छे से इसको आप कंटेन कर सकते हैं, इसको सेव कर सकते हैं। डेली सुबह उठकर आपको इसमें से एक चम्मच निकालना है, छोटा सा टीस्पून, और उसको पी खा लेना है, उसके ऊपर पानी पी लेना है। ये आपको इंटरनली जाके बहुत अच्छे बेनिफिट्स देगा, ना सिर्फ आपके बालों के लिए बल्कि आपकी स्किन के लिए, आपके एनर्जी लेवल्स के लिए भी बहुत अच्छी चीज है। जिन लोगों में हड्डियों का मसला है, ये हड्डियों के मसले को भी बहुत हद तक सॉल्व करता है। इतना अच्छा और इतना पोटेंट सा ये डाइटरी पाउडर मैंने आपको बताया है। अब बारी आती है कि इसका मास्क किस तरीके से बनाना है। इसका मास्क बनाने के लिए आपको क्या करना है कि जो पाउडर आपने बनाए हैं ना, जितनी भी क्वांटिटी आपको अपने बालों के हिसाब से रिक्वायर्ड है उतना पाउडर आप उसमें से निकाल लेंगे। मैंने ये पूरा ही पाउडर इस्तेमाल किया है। पूरे पाउडर में अब मैं डालूंगी एक ऐसा इंग्रेडिएंट जो कि इसको डाइल्यूट कर कर मास्क की फॉर्म में बना देगा। अब आप चाहें तो इसमें सादा पानी भी ऐड कर सकते हैं, दही भी ऐड कर सकते हैं, अंडा भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं जो आज आपको बताने जा रही हूँ ना, वो इस हेयर मास्क को डबल नहीं बल्कि ट्रिपल पोटेंसी वाला बनाने वाला है। इतना प्यारा होगा, इतना बेनिफिट देगा कि आपकी सोच है। इसको बनाने के लिए आपको ले लेना है एक पॉट, ऐसा पॉट हो जो कि आप चूल्हे पे रख सकेंगे। इसमें हम डालेंगे rosemary के ड्राइड लीव्स। rosemary की लीव्स आपको सिर्फ एक चम्मच के बराबर ही इसमें ऐड करने हैं। और अब इस rosemary लीव्स में मैं डालने वाली हूँ थोड़ा सा पानी। पानी तकरीबन एक से डेढ़ गिलास पानी इनफ हो जाएगा। इतना पानी ही डालना है कि हमें उसका थोड़ा सा ही चाहिए होगा पानी के एंड में वो उसके मास्क फॉर्म में आ सके। बहुत ज्यादा पानी भी आपको नहीं लेना। ये पानी वही होना चाहिए जो कि हम पीने के लिए इस्तेमाल करते हैं। इन दोनों चीजों में अब हम डालने वाले हैं अपना नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो कि हमारा होने वाला है फेनुग्रीक सीड्स यानी मेथी दाना। मेथी दाना भी उतना ही लेंगे जितना हमने rosemary लिया था। rosemary और मेथी दाने को हमेशा मिलाकर यूज कीजिए तो उसका बेनिफिट ज्यादा हो जाता है। अब डालूंगी इसमें तीसरी चीज जो कि हमारे होने वाले हैं कलौंजी यानी ब्लैक सीड्स। आपके यहाँ पे इसको क्या कहते हैं मुझे जरूर बताया कीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है ताकि मैं उसी नाम से उसको बुला सकूं। थोड़े से इसमें हमने कलौंजी के दाने यानी ब्लैक सीड्स या नाइजेला सीड्स इसको ले लिए थे। तीनों चीजों को अच्छे से मिक्स कीजिएगा और इसे चूल्हे पर रख दीजिएगा। इसको इतना पकाना है कि ये आधा हो जाए या आधे से भी कम हो जाए। इतना पकाने से फायदा क्या होगा, जितने भी बेनिफिशियल इफेक्ट है ना इसके rosemary के, फेनुग्रीक के और कलौंजी के, ये सारी चीजों के जो पोटेंट से इफेक्ट है ये सारे उस वाटर में जाके इन्फ्यूज हो जाएंगे और ये वाटर आपका बहुत ही स्ट्रॉन्ग सा पोटेंट सा आपका इन्फ्यूजन बनने वाला है। आप चाहें तो इस पानी को अगर एक्स्ट्रा बच जाता है तो आप उसको एज ए हेयर टोनर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन आपको ये जो पानी बना है अभी हम इसको डालेंगे उस पाउडर्स में जो कि हमने पहले बना के रखे थे। तीन पाउडर और ये तीन सॉलिड इंग्रेडिएंट से बनकर जो हमने पानी बनाया था, इन चीजों को हम मिक्स करेंगे। इतना ही पानी इसमें ऐड करेंगे कि जो मास्क है ये अच्छे से पेस्ट फॉर्म में हो जाए, मास्क फॉर्म में हो जाए और फिर आपको उसके बालों में लगाना है। लेकिन यहाँ पर एक ट्विस्ट है, आपको इस मास्क को जब आप बनाएंगे ना तो इसको बनाने के बाद आप थोड़ी देर के लिए इसको कवर करके रख देंगे। अब ये थोड़ी देर से मतलब कितना है कि आप इसे कम से कम रखेंगे 20 मिनट और ज्यादा से ज्यादा आप इसे रख सकते हैं एक घंटा। एक घंटे से ऊपर मत रखिएगा वरना ये सारा पानी अपने अंदर और सोक कर लेगा। अगर ऐसा होता है तो आप क्या कर सकते हैं कि आप इसमें थोड़ा सा वो जो टोनर हमने बनाया था ना उसको हम और ऐड कर सकते हैं, लेकिन 20 मिनट तो आप इसे कम से कम रखेंगे ही रखेंगे। जब ये इसके अंदर रहेगा तो ये 20 मिनट में ये जो सारे पाउडर थे, जो कि आपका पाउडर था आंवले का पाउडर, करी लीव्स यानी जो कड़ी पत्ता होता है उसका पाउडर, और साथ ही साथ द मैजिकल moringa powder, ये तीनों पाउडर उस पानी में जाकर मिलकर एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनाते हैं। वो बॉन्ड आपके बालों में जाकर मजबूती देता है, बालों को शाइन भी देता है, साथ ही साथ जिन लोगों के बाल लंबे नहीं होते उन बालों को लंबा भी करता है। शर्त सिर्फ यह है कि आपको इसको कंसिस्टेंसी के साथ लगाना है, आपके अंदर कोई इशू नहीं होना चाहिए और ना ही आपको कोई ऑयलिंग या टोनर छोड़ने की जरूरत है। ऑयलिंग भी करेंगे, टोनर भी करेंगे और साथ ही साथ ये भी अप्लाई करेंगे। लेकिन ऐसी कौन सी ट्रिक है जिसको अप्लाई करने से आपके जो बाल हैं वो इस मास्क को लगाने के दौरान बिल्कुल भी नहीं टूटेंगे? यही ट्रिक मैं आपको बताने वाली हूँ। इस मास्क को लगाने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है। कुछ ऐसी टिप्स बताऊंगी जिससे आपका हेयर फॉल और कम हो जाएगा मास्क लगाने के दौरान। टिप नंबर 1 ये कि हमेशा अपने बालों को पहले दो सेक्शंस में डिवाइड कीजिए और बालों को पहले अच्छे तरीके से कंघी कर लीजिए। बाल अगर उलझे हुए होंगे तो आपके बालों का गिरना और ज्यादा बढ़ जाता है, इसलिए हमेशा बालों को पहले अच्छे तरीके से सुलझा लीजिए। सुलझाने के लिए हमेशा नीचे से ऊपर की तरफ ही आप जाएंगे। जब बाल सुलझ जाएंगे अच्छे तरीके से फिर आप लगाएंगे अपना मास्क। लेकिन मास्क कभी भी ड्राई बालों में मत लगाइए कीजिए, क्योंकि मास्क जो होता है वो क्रीमी यानी पेस्टी कंसिस्टेंसी में होता है। जब ये पेस्ट कंसिस्टेंसी आपके सूखे बालों में लगती है तो वो जो पेस्ट आप अपने हाथों से लेके जाते हैं तो उसके साथ साथ बाल भी आपके हाथ में आ जाते हैं, जिससे आपका हेयर फॉल और बढ़ जाता है। इसके लिए हमेशा अपने बालों को हल्का सा पहले नीम गीला कर लिया कीजिए। अब अपने बालों को गीला करने के लिए आप चाहें तो सादा पानी भी लगा सकते हैं, एक स्प्रे बॉटल में ले लीजिए और उससे अपने बालों को स्प्रे कर लीजिए। लेकिन मैं आपको यहाँ पर एक बेनिफिशियल टिप देने वाली हूँ। टिप नंबर 2 ये है कि जो हमने rosemary का वाटर या जो टोनर हमने पहले बना के रखा था ना, जो हमने इस पाउडर में मिक्स किया था, उसी को आप अपने बालों में लगा लीजिए। उससे फायदा ये होगा कि एक तो आपके बाल गीले भी हो जाएंगे, जिससे आपके मास्क से आपके बालों का हेयर फॉल भी कम हो जाएगा, साथ ही साथ आपको जो rosemary का टोनर है ना उसका भी फायदा मिलने वाला है। तो ये हो गया ना एक तीर से दो निशाने। तो वो टोनर हमेशा मैं अपने बालों में पहले लगाती हूँ, बाल गीले हो जाते हैं, फिर ही मैं ये हेयर मास्क लगाती हूँ। इस हेयर मास्क को हमेशा अपने स्कैल्प पे लगाएं, हमेशा बालों को सेक्शंस कीजिए और पहले हमेशा जड़ों में लगाइए। जड़ों में इस मास्क की ज्यादा जरूरत होती है। मास्क को अच्छे तरीके से जड़ों से लेकर पूरे टिप्स तक लगा लीजिए। जब अच्छे से एक एक बाल आपका कवर हो जाए तो आपको क्या करना है, आपको इसके ऊपर शावर कैप पहन लेनी है। ये मास्क लगाने में आपको डिले नहीं करना। डिले से मेरा क्या मतलब है कि फॉर सपोज आपने मास्क यहाँ पे लगाया, फिर आप किसी काम में लग गए, फिर आपने दूसरी जगह मास्क लगाया। ऐसे करने से क्या होगा कि जो पहली जगह आपने लगाया था ना, तो आपके बाल ड्राई हो जाएंगे। आपको यहाँ पे बाल ड्राई नहीं करने। एक दफा अगर आपके बाल ड्राई हो गए तो वो टूट करके टूट जाएंगे और बिल्कुल आपके हेयर फॉल जो है वो इंक्रीज हो जाएगा। इसके लिए इस मास्क को आपको वेट यानी गीला ही रखना है, ड्राई नहीं होने देना।
की टेक्निक ये होगी कि आपको इस मास्क को पूरा जल्दी जल्दी लगा लेना है, अच्छे से कवर करना है और फिर इस मास्क को अपने सर को कवर कर लेना है शावर कैप से। शावर कैप आप रहने देंगे सिर्फ आधा घंटा और आधे घंटे बाद ही आप अपना हेयर वॉश कर लेंगे। हेयर वॉश के लिए पहले सादे पानी से वॉश करेंगे। जब ये पूरा मास्क अच्छे से आराम से निकल जाएगा, बिल्कुल भी इसमें ग्रैन्यूल्स नहीं रहेंगे, फिर आप अपने बालों में शैम्पू कर लेंगे। अब आप शैम्पू कर सकते हैं होममेड शैम्पू। अगर आप मेरे मेंबर हैं तो मेंबर्स के लिए मैंने एक स्पेशल शैम्पू अभी ऐड किया है अपने सिर्फ मेंबर्स ओनली वीडियो पे। वो शैम्पू दी बेस्ट शैम्पू है। अगर आप अब तक मेरे मेंबर नहीं है तो प्लीज कंसिडर कि आप मेंबरशिप ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि वहां पे मैं आपको डायरेक्ट कंसल्टेशन तो देती ही हूँ, साथ ही साथ कुछ ऐसी भी वीडियोस होती है जो कि सिर्फ मेंबर्स के लिए होती है और वो बहुत ही उससे फायदा उठा रहे हैं। अगर आपने मेंबरशिप ज्वाइन करनी है तो डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक आपको मिल जाएगा। लेकिन अगर आप मेंबर नहीं है और वो शैम्पू आज तक आपको नहीं पता, तो आप उसी जगह पे या तो मार्केट बेस्ड शैम्पू भी इस्तेमाल कर सकते हैं या ये होममेड शैम्पू भी इस्तेमाल कर सकते हैं। होममेड शैम्पू की रेमेडी आपको यहाँ पे मिल जाएगी और moringa hair oil जो कि मैं आजकल इस्तेमाल कर रही हूँ उसकी रेमेडी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। मैं आपसे मिलती हूँ इन दो वीडियोस में। Till then bye bye.